नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। हम लोग 6 दिसंबर 2023 की top 15 most important current affairs को पढ़ने वाले हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने बायोडीजल की उत्पादन और वितरण से संबंधित एडवांस वेब पोर्टल विकसित करने का निर्णय लिया है? उत्तर प्रदेश ने बायोडीजल के उत्पादन वितरण से संबंधित एडवांस्ड वेब पोर्टल का विकास करेगी योगी सरकार। हाल ही में नौसेना दिवस समारोह किस ऐतिहासिक किले में मनाया गया, जिसका निर्माण सत्रहवीं शताब्दी में मराठा शासक छत्रपति शिवाजी ने कराया था? सिंधुदुर्ग किले में। नौसेना के इस साहस और जज्बे को सलाम करने के लिए ही हर साल 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। सिंधुदुर्ग किले का निर्माण छत्रपति शिवाजी महाराज ने 1660 में कराया था। किस संस्था ने हाल ही में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उपयोग करके शहरी विकास और आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में काम करने वाले स्टार्टअप के लिए एक सीड फंड योजना शुरू करने की घोषणा की है? इनस्पेस ने। नई दिल्ली, 4 दिसंबर भारत के अंतरिक्ष नियामक इनस्पेस ने सोमवार को अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उपयोग करके शहरी विकास और आपदा प्रबंधन के क्षेत्रों में काम करने वाले स्टार्टअप के लिए सीड फंड योजना की घोषणा की। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र इनस्पेस एक एकल खिड़की स्वतंत्र नोडल एजेंसी है जो अंतरिक्ष विभाग में एक स्वायत्त एजेंसी के रूप में कार्य करती है। मिट्टी के स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व मृदा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 5 दिसंबर को। स्वस्थ मिट्टी के महत्व पर ध्यान केंद्रित करने और मिट्टी संसाधनों के टिकाऊ प्रबंधन की वकालत करने के साधन के रूप में विश्व मृदा दिवस डब्ल्यूएसडी हर साल 5 दिसंबर को आयोजित किया जाता है। भारत के दो पहिया टू व्हीलर्स वाहनों के बाजार में सबसे बड़ी हिस्सेदारी किस कंपनी की है? हीरो मोटोकॉर्प की। हीरो मोटोकॉर्प लिमिटेड एक भारतीय बहुराष्ट्रीय मोटरसाइकिल और स्कूटर निर्माता है जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ये दुनिया की सबसे बड़ी दोपहिया वाहन निर्माता कंपनियों में से एक है और भारतीय दोपहिया उद्योग में इसकी बाजार हिस्सेदारी लगभग छियालीस प्रतिशत है। शिक्षा में उत्कृष्ट योगदान के लिए किसको वाइज ग्यारह शिखर में प्रतिष्ठित वाइज पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? सफीना हुसैन को। एजुकेट गर्ल्स की संस्थापिका सफीना हुसैन बनी वाइस पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। एजुकेट गर्ल्स की संस्थापिका सफीना हुसैन को WISE 11 summit world innovation summit for education में शिक्षा के लिए प्रतिष्ठित वाइस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हाल ही में एशियाई विकास बैंक एडीबी ने किस भारतीय शहर के जल आपूर्ति सेवाओं के आधुनिकीकरण के लिए 170 मिलियन अमेरिकी डॉलर के महत्वपूर्ण ऋण को मंजूरी दी है? कोची के। एशियाई विकास बैंक एडीबी एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को एशियाई देशों के आर्थिक विकास के सुगमीकरण के लिए की गई थी।
एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। हाल की एक रिपोर्ट के अनुसार जल जीवन मिशन हर घर जल के तहत लगभग तेरह दशमलव छह नौ करोड़ घरों तक टैप से पानी की आपूर्ति पहुंचाया जा चुका है। यह मिशन कब शुरू किया गया था? 15 अगस्त 2019 को। जल जीवन मिशन जेजेएम ने 13 करोड़ ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन प्रदान करके एक और उपलब्धि हासिल की है। गति और पैमाने के साथ काम करते हुए जीवन बदल देने वाले मिशन ने अगस्त 2019 में मिशन की शुरुआत में केवल 3.23 करोड़ घरों में ग्रामीण नल कनेक्शन प्रदान किए थे, जो चार वर्षों में बढ़कर 13 करोड़ पर पहुंच चुका है। जल जीवन मिशन की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2019 को तिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले की प्राचीर से की थी। वर्ष 1971 के युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना के किस ऑपरेशन ने पाकिस्तानी नौसेना के पश्चिमी बेड़े को पंगु बना दिया था? ऑपरेशन ट्राइडेंट ने। दोस्तों, पंगु शब्द का अर्थ होता है असहाय, अक्षम या शक्तिहीन बना देना सामने वाले को। ऑपरेशन ट्राइडेंट 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान पाकिस्तान के बंदरगाह शहर कराची पर भारतीय नौसेना द्वारा शुरू किया गया एक आक्रामक अभियान था। ऑपरेशन ट्राइडेंट में क्षेत्र में युद्ध में जहाज रोधी मिसाइलों का पहला उपयोग देखा गया। ये ऑपरेशन 4 से 5 दिसंबर की रात को चलाया गया और पाकिस्तानी जहाजों और सुविधाओं को भारी नुकसान पहुंचाया गया, जबकि भारत को कोई नुकसान नहीं हुआ था। International Institute for Management Development IMD द्वारा जारी विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग WDCR में भारत को चौंसठ अर्थव्यवस्थाओं में से कौन सा स्थान दिया गया है? उनचासवां स्थान। International Institute for Management Development IMD ने अपनी 2023 विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग WDCR जारी की है। रैंकिंग के अनुसार भारत को चौंसठ अर्थव्यवस्थाओं में उनचासवें स्थान पर रखा गया है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने Resilient India How Modi Transformed India's Disaster नामक एक पुस्तक का विमोचन किया है? उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। पंचायती राज मंत्रालय ने ग्राम पंचायत द्वारा स्थानिक योजना को प्रोत्साहित करने के लिए भौगोलिक सूचना प्रणाली एप्लीकेशन लॉन्च किया है, जिसको क्या नाम दिया गया है? ग्राम मंच। पंचायती राज मंत्रालय ने ग्राम पंचायत द्वारा स्थानिक योजना को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भौगोलिक सूचना प्रणाली जीआईएस एप्लीकेशन ग्राम मानचित्र का शुभारंभ किया है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग की ओर से डॉक्टर अंबेडकर फाउंडेशन द्वारा कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस 6 दिसंबर 2023 की नई दिल्ली के संसद भवन में मनाया जाएगा? अड़सठवां महापरिनिर्वाण दिवस। अंबेडकर जी का अड़सठवां महापरिनिर्वाण दिवस उत्साहपूर्वक मनाया जाएगा। भारत सरकार के सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग की ओर से डॉक्टर अंबेडकर फाउंडेशन DAF द्वारा अड़सठवां महापरिनिर्वाण दिवस 6 दिसंबर 2023 को नई दिल्ली के संसद भवन लॉन में बाबा साहेब डॉक्टर बी आर अंबेडकर की प्रतिमा के पास मनाया जाएगा। प्लेटिनम जुबली मेमोरियल बिल्डिंग के बेसमेंट में पश्चिम बंगाल विधानसभा में संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया है?
ममता बनर्जी ने। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पश्चिम बंगाल विधानसभा में प्लेटिनम जुबली मेमोरियल बिल्डिंग के बेसमेंट में एक संग्रहालय का उद्घाटन किया है। हाल ही में लॉन्च प्रोजेक्ट पंद्रह बी स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक यार्ड बारह हजार सात सौ छह इम्फाल का शिखर बायों कांगला पैलेस के डिजाइन को दिखाता है। ये किस राज्य का महत्वपूर्ण ऐतिहासिक और पुरातात्विक स्थल है? मणिपुर का। कांगला, जिसे आधिकारिक तौर पर कांगला किला के नाम से जाना जाता है, भारत के मणिपुर राज्य के इम्फाल में एक पुराना किलेबंद महल है। ये पहले इम्फाल नदी के तट के दोनों किनारों पश्चिमी और पूर्वी पर स्थित था, अब केवल पश्चिमी किनारे पर खंडहर स्थिति में रह गया है। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।